ट्रेनों की सौगात
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से तीन वंदे भारत रेलगाड़ियों को रवाना किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि वंदे भारत आधुनिक होती भारतीय रेलवे का नया चेहरा है। आज शहर में हर रूट पर वंदे भारत की मांग है। हाई स्पीड ट्रेनों से लोगों में व्यापार, रोजगार और सपनों को विस्तार देने का भरोसा जगता है।
वंदे भारत ट्रेन यानी आत्मनिर्भर और विकसित होते भारत की पहचान।
आज देश भर में 102 वंदे भारत रेलवे सेवाएं संचालित हो रही हैं।
वंदे भारत ट्रेन यानी तेज और आरामदायक सफर का माध्यम।
आज से मदुरई बेंगलुरु, चेन्नई नागरकोइल और मेरठ लखनऊ के बीच वंदे भारत ट्रेनों की सेवा शुरू हो रही है। वंदे भारत ट्रेनों का ये विस्तार, ये आधुनिकता, ये रफ्तार हमारा देश विकसित भारत के लक्ष्य की ओर कदम दर कदम बढ़ रहा है। आज जो तीन वंदे भारत ट्रेनें शुरू हुई हैं, इनसे देश के महत्वपूर्ण शहर और ऐतिहासिक जगहों को कनेक्टिविटी मिली है। टेम्पल सिटी मदुरई अब आईटी सिटी बेंगलुरु से वंदे भारत के द्वारा सीधे जुड़ गया है। त्योहारों या वीकेंड पर मदुरई और बेंगलुरु के बीच आवाजाही के लिए वंदे भारत ट्रेन द्वारा काफी सुविधा होगी। साथ ही ये वंदे भारत ट्रेन तीर्थ यात्रियों के लिए भी बहुत कारगर साबित होगी। चेन्नई से नागरकोइल रूट की वंदे भारत से भी छात्रों को, किसानों को और आईटी प्रोफेशनल्स को बहुत लाभ होगा। जिन जगहों तक वंदे भारत एक्सप्रेस की सुविधा पहुंच रही है, वहां पर्यटकों की संख्या बढ़ रही है।
पर्यटकों की संख्या बढ़ने का मतलब है वहां कारोबारियों, दुकानदारों की आय में बढ़ोतरी हो रही है। हमारे यहां रोजगार के नए अवसर भी तैयार हो रहे हैं। इन ट्रेनों के लिए देशवासियों को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं।
प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत आज तेज गति से आत्मनिर्भर बनने की दिशा में अग्रसर है।
प्रधानमंत्री मोदी के मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत के दृष्टिकोण को साकार करते हुए अत्यधुनिक वंदे भारत एक्सप्रेस तीन मार्गों मेरठ, लखनऊ, मदुरै, बेंगलुरु और चेन्नई नागरकोइल पर कनेक्टिविटी में सुधार करेंगी।
आधुनिक होते भारत की इस पहचान को सशक्त कर रही है स्वदेशी तकनीक एवं विश्व स्तरीय सुविधाओं से युक्त वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन।
ये वंदे भारत रेलगाड़ियां वर्तमान में तीव्र गति से चल रही गाड़ियों की तुलना में यात्रा समय को कम करेंगी।
वंदे भारत में गति भी है, वंदे भारत में आधुनिकता भी है और वंदे भारत में आत्मनिर्भर भारत का गर्व भी
मेरठ, लखनऊ वंदे भारत से लगभग एक घंटा, चेन्नई एगमोर नागरकोइल वंदे भारत से दो घंटे और मदुरै बेंगलुरु वंदे भारत से यात्रा समय में डेढ़ घंटे की बचत होगी।
दुनिया में भारत की प्रगति और आधुनिकता की मिसाल बन चुकी वंदे भारत एक्सप्रेस को इस ट्रेन की लोकप्रियता और मांग बढ़ती गई और देश भर में संचालित वंदे भारत ट्रेनों की संख्या इक्यावन तक पहुंच गई।
प्रधानमंत्री ने कहा कि वंदे भारत ट्रेनें जहां से भी संचालित होती हैं, वहां पर्यटन में वृद्धि हुई है, जिसके परिणामस्वरूप स्थानीय व्यवसायों को बढ़ावा मिला है और रोजगार के नए अवसर पैदा हुए हैं।
इसी क्रम को आगे बढ़ा ये वंदे भारत ट्रेनें मेरठ सिटी को राजधानी लखनऊ से, टेम्पल सिटी मदुरई को आईटी सिटी बेंगलुरु से और चेन्नई को नागरकोविल से जोड़ेंगी।
उन्होंने कहा कि विकसित भारत के लक्ष्य को पूरा करने के लिए दक्षिण के राज्यों का तेज विकास बहुत जरूरी है। दक्षिण भारत में अपार प्रतिभा है, अपार संसाधन और अवसर हैं।
वंदे भारत ट्रेनें वर्ल्ड क्लास सुविधाओं से लैस है।
तमिलनाडु और कर्नाटक समेत पूरे दक्षिण का विकास हमारी सरकार की प्राथमिकता है।
आज वंदे भारत ट्रेन में ब्रेल लिपि से युक्त सीट हैंडल और टच फ्री टॉयलेट जैसी सुविधाएं भी उपलब्ध कराई गई हैं।
बीते दस वर्षों में इन राज्यों में रेलवे की विकास यात्रा इसका उदाहरण है।
है। विकसित भारत के लक्ष्य को पूरा करने के लिए दक्षिण के राज्यों का तेज विकास बहुत जरूरी है। दक्षिण भारत में अपार प्रतिभा है, अपार संसाधन और अपार अवसर की भूमि है। इसलिए तमिलनाडु और कर्नाटका समेत पूरे दक्षिण का विकास हमारी सरकार की प्राथमिकता है। बीते 10 वर्षों में इन राज्यों में रेलवे की विकास यात्रा इसका उदाहरण है।
उन्होंने आगे कहा कि इस साल के बजट में हमने तमिलनाडु को 6000 करोड़ रुपए से ज्यादा रेलवे बजट दिया है।
अब इन राज्यों के निवासियों को न केवल तेज, सुगम और अधिक आरामदायक यात्रा का अनुभव मिलेगा, बल्कि पर्यटन एवं आर्थिक सामाजिक गतिविधियां बढ़ेंगी।
ये बजट 2014 की तुलना में सात गुना से अधिक है।
साथ ही व्यापारियों, छात्रों और पर्यटकों को विशेष लाभ होगा।
इसी तरह कर्नाटक के लिए भी इस बार 7000 करोड़ से ज्यादा का बजट आवंटित हुआ है।
वर्तमान में देश के चौ और विश्व स्तरीय सेवाओं के साथ मेक इन इंडिया वंदे भारत।
ये बजट भी 2014 की तुलना में नौ गुना अधिक है।
इस साल के बजट में हमने तमिलनाडु को 6000 करोड़ रुपए से ज्यादा का रेलवे बजट दिया है। ये बजट 2014 की तुलना में 7 टाइम, 7 गुना से अधिक है।
तमिलनाडु में छह वंदे भारत ट्रेन पहले से ही चल रही है। इन दो ट्रेन के साथ ये संख्या अब एट हो जाएगी। इसी तरह कर्नाटका के लिए भी इस बार सात हजार करोड़ से ज्यादा का बजट आवंटित हुआ है। ये बजट भी 2014 की तुलना में नाइन टाइम नौ गुना अधिक है। आज वंदे भारत ट्रेनों की आठ जोड़ियां पूरे कर्नाटका को जोड़ रही हैं। साथियों, पहले के मुकाबले कई गुना ज्यादा बजट ने तमिलनाडु, कर्नाटका समेत दक्षिण भारत के राज्यों में रेल यातायात को और मजबूत किया है। इन राज्यों में रेलवे ट्रैक्स बेहतर हो रहे हैं, रेलवे ट्रैक का इलेक्ट्रिफिकेशन हो रहा है, अनेकों रेलवे स्टेशनों का आधुनिकीकरण हो रहा है। इससे लोगों की ईज ऑफ लिविंग भी बढ़ी है और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में भी मदद मिली है।
आज मेरठ लखनऊ रूट पर वंदे भारत ट्रेन के जरिए यूपी और खासकर पश्चिमी यूपी के लोगों को भी खुशखबरी मिली है।
बन चुकी है नए भारत के नए जोश, नए उत्साह और नई उमंग की
मेरठ और पश्चिमी यूपी क्रांति की धरती है। आज यह क्षेत्र विकास के नई क्रांति का साक्षी बन रहा है।
आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी से।
आज मेरठ लखनऊ रूट पर वंदे भारत ट्रेन के जरिए यूपी और खासकर पश्चिमी यूपी के वहां के लोगों की भी खुशखबरी मिली है। मेरठ और पश्चिमी यूपी क्रांति की धरती है। आज ये क्षेत्र विकास की नई क्रांति का साक्षी बन रहा है। मेरठ एक और आरआरटीएस के जरिए राजधानी दिल्ली से जुड़ रहा है। दूसरी ओर इस वंदे भारत से प्रदेश की राजधानी लखनऊ की दूरी भी कम हो गई है। आधुनिक ट्रेनें, एक्सप्रेसवेज का नेटवर्क, हवाई सेवाओं का विस्तार, पीएम गतिशक्ति का विजन कैसे देश के इंफ्रास्ट्रक्चर को बदलेगा, एनसीआर इसका उदाहरण बन रहा है। साथियों, वंदे भारत आधुनिक होती भारतीय रेलवे का नया चेहरा है। आज हर शहर में, हर रूट पर
उल्लेखनीय है कि ये नई वंदे भारत रेलगाड़ियां क्षेत्र के लोगों को तीव्र गति और सुविधा के साथ यात्रा करने के लिए विश्वस्तरीय सेवा प्रदान करेंगी और तीन राज्यों उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु और कर्नाटक के लोगों की लंबी समय से चल रही मांग को पूरा करेंगी।
वंदे भारत की मांग है। हाई स्पीड ट्रेनों के आने से लोगों में अपने व्यापार और रोजगार को, अपने सपनों को विस्तार देने का भरोसा जगा।
इन वंदे भारत एक्सप्रेस रेलगाड़ियों की शुरुआत नियमित यात्रियों, पेशेवरों, व्यापारियों और छात्र समुदाय की जरूरतों को पूरा करने के लिए रेल सेवा के एक नए मानक का शुभारंभ करेंगी।
आज देश भर में 102 वंदे भारत रेलवे सेवाएं संचालित हो रही हैं। अब तक तीन करोड़ से ज्यादा लोग इन ट्रेनों से यात्रा कर चुके हैं। ये संख्या वंदे भारत ट्रेनों की सफलता का सबूत तो है ही, ये आकांक्षी भारत की आकांक्षाओं और सपनों का प्रतीक भी है।